नमस्कार दोस्तों, हरियाणा का विधानसभा चुनाव इस समय पूरी तरह से दस्तक दे रहा है। तमाम लोग, चाहे वो राजनीतिक दलों के लोग हों, चाहे वो राजनेता हों, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज के कर्ता धर्ता हों, इसके साथ साथ चाहे वो तमाम लोग जो राजनीतिक गतिविधियों में रुचि रखते हैं, वो सबकी नज़र है कि आखिर चुनावी अखाड़े में नया क्या चल रहा है। अगर आप देखें तो चुनावी राजनीति जो होती है, खासकर हरियाणा में जब आ जाएं तो हरियाणा के अंदर राजनीति के अंदर पाल, गोत्र, जाति, धर्म ये सब कुछ चलता है और चलता तो पूरे देश में है, लेकिन हरियाणा के अंदर खासकर पाल और गोत्र की राजनीति बहुत मायने रखती है। इसके साथ साथ ही पिछले दिनों जब राहुल गांधी ने यात्रा शुरू की, भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो उनका पार्ट टू था, उस यात्रा के दौरान उन्होंने जातिगत जनगणना को लेकर के इस मुद्दे को पूरी तरह गर्म कर दिया। अगर बात आ जाती है लोकसभा की, तो लोकसभा के बजट पर भी राहुल गांधी पूछ लेते हैं कि बजट बनाने वाली कमेटी के अंदर आखिर कितने लोग बीसी, ओबीसी ये सब लोग हैं, यानी कि राजनीति को धार देने के लिए वो तमाम पैर पैतरे होते हैं। और कुछ ऐसे ही सवाल जनता के बीच भी जाते हैं कि जब जनता के बीच चुनाव की बात आती है तो फिर चला करता है उसके अंदर कि अमुक जाति, अमुक गोत्र, अमुक संप्रदाय, अमुक समुदाय को क्या मिला। मैंने आपसे पिछले दिनों एक वीडियो शेयर किया था, खासकर हथीन विधानसभा को लेकर के, और उसमें हमने आपसे बात की थी कि हथीन विधानसभा क्षेत्र के अंदर जो मेव मुस्लिम राजनीति चलती है उसके अंदर ओबीसी का भी एक अपना अलग रोल रहेगा। ऐसे कुछ सवालों को लेकर के, खासकर मेव मुस्लिम राजनीति, उसके अंदर ओबीसी समाज और फिर यूथ, युवा, इन सब कुछ सवालों को लेकर के या इन कुछ बातों को लेकर के आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं साबिर खान। मैं आपको साबिर खान जी का परिचय दे दूं। साबिर खान की धर्मपत्नी पलवल जिला परिषद की सदस्य हैं, वार्ड नंबर पाँच से। साबिर खान छात्र राजनीति से कांग्रेस के अंदर हैं, एनएसयूआई के प्रदेश के सब महासचिव भी रहे हैं, मेवात जिले के अध्यक्ष संयोजक भी रहे हैं। इसके साथ साथ कांग्रेस की कमेटी के भी जिले के महामंत्री महासचिव रहे हैं। साबिर से ही जानते हैं कि उनका पॉलिटिकल प्रोफाइल और इसके साथ साथ उनका जो एजेंडा है उसके बारे में वो क्या कहते हैं। साबिर जी, आपका स्वागत है desh rojana पर।
आ, सबसे पहले तो मैं सभी को नमस्कार करता हूँ, सलाम करता हूँ, desh rojana के जितने भी दर्शक हैं।
जी।
देखिए मग्गू जी, मैं एक साधारण से परिवार का बच्चा हूँ और मैं, जैसे कि आपने पहले बताया कि छात्र राजनीति से हम लोगों का आगमन हुआ है कांग्रेस में, और हम राहुल गांधी जी को देख के हमने एनएसयूआई को ज्वाइन किया और उन्हीं को देख के आज भी हम काम कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
देखिए, जहाँ तक बात राजनीति की आती है तो मैं राजनेता कम सोशल वर्कर ज़्यादा हूँ, क्योंकि मैंने एक चीज़ देखी है कि लोग जाति की, गोत्र की, पाल की बात करते हैं, और कुछ लोग दबे कुचले और पिछड़े की बात करते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर दबे कुचले और पिछड़े की हम बात करेंगे तो वो सारी जाति में, सारे धर्म में, सारे क्षेत्र में और सारे वर्गों में वो लोग मिलते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर हम अपनी कास्ट की बात करें या मैं हिंदुओं में जैसे पंडितों की बात करें तो हमारी कास्ट को भी मुस्लिमों में वही दर्जा प्राप्त है जो हिंदुओं में पंडितों को होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर ये तो हो गया हमारी जातिगत मामला, जिस तरह का एक सम्मान और मान हमारी जाति को होता है।
हम्म।
दूसरा, आप जैसे पिछड़े की बात कर रहे हैं तो मैंने देखा है पूरा हरियाणा और पूरा हम इलाका भ्रमण करते हैं तो हमने देखा है कि कई लोग जाट हैं और वो मेव हैं या छत्री हैं, लेकिन वो बेचारे बहुत गरीब दबे कुचले लोग हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन सब लोगों के लिए हमारा जो राजनीति करने का जो या हम राजनीति में हम कोशिश कर रहे हैं तो उन सब लोगों के लिए मेरा काम करने का इरादा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर मुझे मौका मिला तो मैं हर धर्म के, हर जाति के, हर वर्ग के, हर क्षेत्र के आदमी के लिए काम करने का मादा रखता हूं और पूरी कोशिश करूंगा।
हम्म। चलिए, अभी आपने कहा कि जाति और धर्म की बात करते हैं या पाल गोत्र की बात करते हैं, तो अगड़े पिछड़े की बात करते हैं, आपने भी कहा, और एक आपने कहा कि मैं राजनेता नहीं समाज सेवी, तो समाज सेवा का एक दूसरा रास्ता राजनीति भी है। ये ठीक है कि राजनीति पिछले समय में भ्रमित हो गई या राजनीति के अंदर आने वाले लोगों ने समाज सेवा के बजाय निज सेवा को अपना उद्देश्य बना लिया। अभी जो आप कह रहे थे कि अगड़े पिछड़े वाली बात, तो ये तो आपकी पार्टी के नेता कहते हैं ना राहुल गांधी। अरे राहुल गांधी कहीं भी बैठे उनकी एक बात ये आती है कि ओबीसी मत, जातिगत मतगणना हो, ओबीसी को क्या मिला, ओबीसी के लिए क्या हो रहा है, या ओबीसी को उसका राइट्स नहीं मिल रहे, एससी एसटी की बात करते हैं, तो आपकी पार्टी के नेता ज़्यादा कर रहे हैं आजकल।
देखिए, राहुल जी की जो बात आपने कही, मैं राहुल जी जो है उनकी सोच बिल्कुल अलग है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा उन्होंने निकाली थी, उन्होंने ये सब चीज़ें उन्होंने उन्होंने देखी।
हम्म।
क्योंकि अगर आप मान लीजिए पिछड़े वर्ग की बात करते हैं तो हमारे जो लोग हैं उनके लिए अगर कोई आरक्षण की बात करता है, रिजर्वेशन की बात करता है, तो अगर हम राजनीति में चुनाव लड़ने की बात करते हैं तो हमारे लोगों का इतना मतलब एक तरह से इतनी जनसंख्या नहीं है कि हम जो जो बड़े लोग हैं या जो बहुसंख्यक लोग हैं उनके मुकाबले हम चुनाव लड़के आए और जीतें।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ऐसा ऐसा भी नहीं है। वो एक समांतर राजनीति की बात करते हैं, सबको, दलित को, पिछड़े को, सबको हक दिलाने की बात करते हैं।
हम्म। यानी कि सबको उसका राइट्स मिले।
जी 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 जी, वो सबको राइट देने की बात करते हैं।
हम्म। हम्म।
और ये ये राइट देने की बात आज से नहीं चली आ रही है, ये बहुत पहले से, जब से देश आज़ाद हुआ तब से चली आ रही है, लेकिन अभी तक उस चीज़ को अमली जामा नहीं पहनाया गया है।
हम्म। हम्म।
उन उन चीज़ों को उस उसको इम्प्लीमेंट करने का, अमली जामा पहनाने का राहुल गांधी जी ने एक बीड़ा उठाया है। और मैं ये मानता हूं राहुल जी उस सोच के आदमी इसको जरूर पूरा करके ही दम लेंगे।
चलिए, बीसी और समाज की खासकर बात करते हैं, ओबीसी समाज की, बीसी समाज की, एससी समाज की।
जी।
हिंदू समाज के अंदर ये बात आती है, क्या ये मुस्लिम समाज के अंदर भी ये ओबीसी, एससी ये सब कुछ होता है क्या?
देखिए, आपने अभी मुझे बोला कि जातिगत ये ये हमारा जो देश है या हमारा क्षेत्र है, हरियाणा या पूरा हिंदुस्तान की मैं बात कर लूँ, ये तो होता है कि अगर कोई नेता, अगर कोई अगर हम असेंबली के इलेक्शन की बात करें, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के इलेक्शन की बात करें, तो जाहिर सी बात है कि उस नेता का गुण और अवगुण लोग नहीं देखते।
हम्म। हम्म।
अगर मेरी जाति का नेता खड़ा है तो उस पर आंख बंद करके लोग यकीन करके वोट देते हैं, और ये बिल्कुल होता है, इसको नकारा नहीं जा सकता।
हम्म।
लेकिन अब धीरे धीरे हर तबके के हर मतलब हर समाज में लोग बढ़ रहे हैं और धीरे धीरे लोगों की सोच बदल रही है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस हद तक भी सोच नहीं बदल रही कि वो किसी दूसरी जाति के नेता को, अपनी जाति के नेता को छोड़ के दूसरी जाति के नेता को वोट करें।
हम्म मतलब वो बात आ गई, काम ना पूछो नेता की, पूछ लीजिए जात। खैर, हथीन विधानसभा क्षेत्र में आप तैयारी कर रहे हैं, कांग्रेस के अंदर आप हैं, कांग्रेस के अंदर रह करके आप हथीन विधानसभा क्षेत्र की तैयारी कर रहे हैं।
जी जी। जी।
पहले अपना ही बताएं कि तैयारी है कैसी आखिर आपकी?
देखिए, हमारी जो तैयारी है, हम मैं जमीन से जुड़ा हुआ आदमी हूं और जब हमने जिला परिषद का चुनाव लड़ा था तो उससे पहले भी हमने एक अपना निजी सर्वे किया था कि मैं पिछड़ा वर्ग ए से आता हूं और
हम्म। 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 यानी कि मुस्लिम समाज में पिछड़ा वर्ग ए, बीसीए जी
जी जी जी बीसीए से मैं आता हूं, बीसीए से मैं आता हूं, पिछड़ा वर्ग से मैं आता हूं।
हम्म।
तो हम मैंने निजी तौर पे एक सर्वे कराया, तो उस उस सर्वे में ये बात सामने आई कि हम हंड्रेड परसेंट चुनाव जीतेंगे।
हम्म। हम्म।
अभी हमने हथीन में मैंने अपना फिर एक निजी सर्वे किया है, अब मेरी टीम ने सर्वे किया है।
हम्म।
मेरे पास हमारी जो बीसीए की वोटें हैं वो बयालीस से अड़तालीस हजार हमारी बीसीए वोटें हैं, और फिर मैं सुखेड़िया पाल से आता हूं।
हम्म।
उसके साथ मैं आपको बता दूं कि जितने भी नेता चुनाव लड़ रहे हैं या जो टिकट मांग रहे हैं या जो पहले दो तीन लोग लड़ चुके हैं या विधायक बन चुके हैं, वो सिर्फ एक ही पाल के लोग हैं, वो छिरकलौत पाल से आते हैं।
हम्म। हम्म।
जबकि हमारे हथीन में अगर मैं मुस्लिम की बात करूं, जैसे मैं सुखेड़िया पाल से आता हूं, फिर हमारे मंगरिया पाल भी है, फिर हमारे डैमरोत पाल भी है, फिर हमारे डाग पाल भी है, फिर उसके अलावा भी और पालों के भी अलग अलग गांव, एक एक दो दो गांव बसे हुए हैं।
हम्म। हम्म। डैमरोत पाल भी है, डाकपाल है। हम्म।
तो ये हमारा सुखेड़िया पाल और हमारा जो बीसीए समाज है उसमें तो अगर पार्टी हम पे भरोसा जताती है तो वहां तो एक तरफा हम लोगों का रुझान होगा और पार्टी के बेस पे।
हम्म। हम्म।
और फिर हमारे, मैं जिला परिषद की मेरी जो पत्नी है वो जिला परिषद की मेंबर है, जिला परिषद में हम लोगों का काम कर रहे हैं, हम लोगों की समस्या सुन रहे हैं और पूरा हम प्रयास करते हैं कि हम समस्या को जड़ से खत्म करें।
हम्म।
तो उन लोगों का एक रुझान है कि एक नया फेस हो, और मैं ये उम्मीद भी करता हूं कि जो नेशनल पार्टीज हैं अगर वो नए फेस पर अगर वो दांव लगाती है तो हंड्रेड परसेंट वो लोग चुनाव निकाल लेंगे।
हम्म। हम्म। चलिए, फ्रेश चेहरा, युवा, नया फेस, ये बात तो हो गई। अभी आप बता रहे थे कि आप बीसीए से आते हैं, यानी कि मुस्लिम समाज के अंदर जो बीसीए है उसके अंदर उस कैटेगरी में आपने बताया खुद को।
B C A, B C B, ये सब कुछ है क्या उसके अंदर? और आप मुझे थोड़ा ये विस्तार से ये और बताओ कि हथीन विधानसभा क्षेत्र के अंदर खासकर जो मेव मुस्लिम मतदाता हैं, जिनकी संख्या लगभग मैं समझता हूँ एक लाख से ज़्यादा, कुछ थोड़ी ज़्यादा ही होगी, एक लाख तीन चार हज़ार के आसपास है, तो उसमें आप क्या मानते हैं कि बी सी ए जो है, बी सी ए या बी सी बी वो भी हैं कैटेगरी, और उनकी वोट अगर देखें तो वो कौन सी है, उनमें कास्ट कौन कौन सी आ जाती है फिर?
देखिए, हमारे जो अगर हम कास्ट वाइज डाटा की बात करते हैं तो हमारे बीसीए में जैसे मियाँओं की वोट होती हैं, हमारे नाइयों की जिनको अंसारी भी बोलते हैं, हमारे तेली जिनको मलिकी भी बोलते हैं, हमारे अब्बासी जिनको सक्का भी बोलते हैं, हमारे जो नाई हैं, हमारे जो और दूसरी कास्टें भी आती हैं, और जुलाहे भी हमारे उसमें आते हैं, हमारे छीपी भी उसमें आते हैं, हमारे कंडेरे भी उसमें आते हैं, हमारे नीलगर भी उसमें आते हैं, और हमारे मेयो मुस्लिम में जो बीसीए है उसमें सिर्फ मेयो कम्युनिटी आती है।
हम्म हम्म अंसारी, हम्म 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 अच्छा, और बाकी ये बी सी बी ए में है सभी, ये जो आपने नाम बताए जो अभी। और
हाँ, ये जितने भी मैंने आपसे नाम से लिए ये सारी बीसीए की कास्ट है, और मुस्लिमों में सिर्फ बीसीबी मेयो आता है।
हाँ, में आते हैं।
जी
तो मतलब इसके अंदर ज़्यादा मुस्लिम समाज में हथीन के अंदर बीसी मतदाता ज़्यादा मानते हैं आप?
नहीं, बीसी बी के यानी कि मेयो मतदाता जाता है। मेयो की जो बासठ तिरसठ हजार वोट है और आपकी बीसीए की forty five near about forty five हजार वोट।
में मतदाता ज़्यादा है। हाँ, लगभग मतलब साठ बासठ हज़ार मेव समाज की हैं, और फिर उसके अंदर जो मुस्लिम समाज में बीसीए के मतदाता जो आप बता रहे हैं वो लगभग चालीस बयालीस हज़ार उनकी संख्या है।
जी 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 जी
फिर आपने बताया आपकी गोत्र है, आ, आपकी गोत्र कौन सी बताई आपने?
जी हम मैं जो मेरा जो गांव है वो सुखेड़िया पाल का है, सुखेड़िया पाल का है।
पाल, सुखेड़िया पाल, सुखेड़िया पाल।
जी जी जी
पाल आपने बता दिया कि लगभग छः सात पाल जो प्रमुख वहाँ की हैं, और अभी तक जो मौका मिलता रहा आप कह रहे हैं एक पाल को मिलता रहा है ना जी।
जी।
कांग्रेस के अंदर जो राजनीति है वो गुटबाजी वाली बहुत ज़्यादा है। कल कांग्रेस का कार्यकर्ता सम्मेलन था और मुझे साबिर खान कहीं नज़र नहीं आया उसके अंदर।
देखिए, कांग्रेस में मैं ये कहूँगा कि गुटबाजी नहीं है, लोगों की आ, अपनी एक आस्था होती है।
हम्म
आ, बहुत बड़ी पार्टी है कांग्रेस, और ये सिर्फ जो है क्या नाम है, ये जो एक विपक्ष जो है बीजेपी है या दूसरी जो पार्टी है, वो कहने हमारे सारे नेता हैं, चाहे वो आ, कुमारी शैलजा जी हों, हमारी जो आदरणीय बहन कुमारी शैलजा जी हों या भूपेंद्र सिंह चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा हों, सारे लोग जो है पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और कहीं ना कहीं सब लोग एकजुट हैं, सबका अपना अधिकार क्षेत्र है और कार्य क्षेत्र है, उस हिसाब से सारे लोग पार्टी के लिए काम करने में लगे हुए हैं।
हम्म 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 चलिए अंतिम सवाल पे आते हैं। अगर आपको कांग्रेस, तैयारी तो कांग्रेस से ही कर रहे होंगे, या अगर कांग्रेस मौका नहीं देती तो कोई और भी मन में है कुछ चल रहा है?
जी जी नहीं, देखिए, मैं पार्टी का बहुत डेडिकेटेड और डिवोटेड वर्कर हूँ।
हम्म
और पार्टी अगर मुझे अगर टिकट नहीं देती है तो पार्टी जिसको भी टिकट देगी, क्योंकि मैं 22 साल से कांग्रेस साथ जुड़ा हुआ हूँ और मैं पार्टी का पूरी तरह से सहयोग करूंगा और हम जिस भी उम्मीदवार को हाईकमान टिकट देगा उसके लिए हम पूरी जी जान से मेहनत करेंगे और हथीन विधानसभा क्षेत्र से हाथ के पंजे के कैंडिडेट को जिताने का पूरा हम
हम्म। मतलब कैंडिडेट हाथ का पंजा होगा, कैंडिडेट हाथ का पंजा होगा।
या डेफिनेटली। जी जी
अंतिम सवाल फिर आपसे भाई कि पार्टी साबिर खान को क्यों चुने और साबिर खान क्या संभावनाएं देखते हैं?
जी।
अगर साबिर खान को पार्टी टिकट देती है तो क्या संभावना देखते हैं पार्टी के पक्ष में आप फिर?
देखिए, मैं आपको एक बात बता दूं, पार्टी मुझे क्यों चुने, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा।
हम्म।
देखिए, मैं जो है मैं जो है पिछड़ा वर्ग से आता हूं, उसके बाद में सुखेड़े पाल से आता हूं, उसके बाद में हम मौके के जिला परिषद हैं।
हम्म। हम्म। मतलब ना तो आपकी पाल को मौका मिला कभी, ना भी ना कभी आपके पिछड़ा वर्ग को मौका मिला, हथीन में नहीं मिला, हम्म।
ना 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 नहीं मिला। मैं सुखेड़े पाल से आता हूं।
हम्म।
तीसरी चीज जो है कि अभी हमारा रायपुर में एक अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का छत्तीसगढ़ में, तो वहां पर एक रेजुलेशन कांग्रेस में पास हुआ है, उसमें 50% टिकट जो है पिछड़ों को, दलित को, माइनॉरिटीज को, युवाओं को और महिलाओं को दिया जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो उन पांच में से तीन कैटेगरीज को मैं फुलफिल करता हूं।
जी।
मैं यूथ हूं, मैं पिछड़ा हूं और मैं माइनॉरिटी से बिलोंग करता हूं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं पार्टी के जो नॉर्म्स है उनको पूरा कर रहा हूं और पार्टी का जो सर्वे है, पार्टी की जो बातें हैं वो लगभग लगभग युवाओं के पक्ष में जा रही हैं और मुझे उम्मीद है कि पार्टी हमारे जैसे युवा को जरूर मौका देगी।
हम्म। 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 चलिए, तो ये है साबिर खान जो तैयारी कर रहे हैं हथीन विधानसभा क्षेत्र से। साथ साथ इन्होंने बात की कि उनकी पाल को और उनका जो खासकर बीसी समाज है, पिछड़ा वर्ग समाज है, उसको कांग्रेस पार्टी की तरफ से कभी कोई मौका नहीं मिला। उम्मीद करते हैं कि जो पार्टी का जो नियम है, नीतियां हैं और उन सब पर वो खरे उतरते हैं। इसके साथ साथ ये भी कह रहे हैं कि अगर पार्टी ने उनको मौका दिया तो फिर वो एक नया आयाम स्थापित करेंगे। तो साबिर खान जी, आपको भी हमारी भी शुभकामनाएं हैं कि जो आप सोच रहे हैं वो फलीभूत हो।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
धन्यवाद।